वहाँ बैरिकेड्स बैरिकेड्स दिखा, बैरिकेड्स लगाते हुए दिखा दे। हम इस समय उपस्थित हैं यहाँ पानीपत Toll टैक्स पर और आप देखिए हमारे पीछे आप देख पा रहे होंगे किसान खड़े हुए हैं। किसानों ने आज पूरे भारत में Toll टैक्स को बंद करने का जो है ऐलान किया था, इसलिए आज यहाँ पर Toll टैक्स पर किसान धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इंकलाब जिंदाबाद और bjp सरकार मुर्दाबाद के नारे किसानों द्वारा लगाते हुए सुने गए। और देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर बैरिकेड्स लगा दिए गए हैं ताकि वाहनों की आवाजाही यहाँ पर रुक जाए और ये Toll टैक्स बंद हो जाए। और ये भारतीय अखिल भारतीय और देखिए अखिल भारतीय किसान सभा द्वारा ये कार्य किया गया है। अखिल भारतीय किसान सभा के जो सदस्य यहाँ पर खड़े हैं और देखिए महिला मोर्चा भी, अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति, इसकी भी कार्यकर्ताएं यहाँ पर कार्यकर्ता उपस्थित हैं और यहाँ पर ये Toll टैक्स को फ्री करने की मांग कर रहे हैं। इनका धरना प्रदर्शन जारी है। और देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, महिला शक्ति भी यहाँ पर मैदान में उतर चुकी है और सरकार के विरुद्ध नारे लगाए जा रहे हैं। देखिए आप देख पा रहे होंगे वहाँ पर भी। आइए हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं, आइए इनसे बात करने का प्रयास करते हैं जी। आइए हम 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 करते हैं। आप आप कहाँ से आए हैं यहाँ?
हम सर पंजाब से आए हुए हैं, दिल्ली डेरे लाए हुए हैं, पंजाब मोगा से आया हूँ मैं।
जी। तो आप अब तक सरकार की और किसानों की कई दौर की वार्ता हो चुकी है, तो उसमें अब तक क्या परिणाम सामने आए हैं?
सर ये modi सरकार सिर्फ इंटरनेशनल प्रेशर के कारण ड्रामा कर रही है, वो इन कानूनों से पीछे हटने को तैयार नहीं है। पर हमारा भी अब एका हो चुका है। ये हिंदुस्तान जो भारत के किसान हैं, ये एक भारत एक बगीचा है, इसमें हर तरह के फूल है। अब हरियाणा वाले भाई, पंजाब वाले भाई, यूपी वाले सब इकट्ठे हो चुके हैं। ये हमें आतंकवादी बता रहे हैं। जाकर देखो दिल्ली, आप कवर करो, आतंकवादियों ने कभी लंगर लगाए हैं? कभी कोई लंगर लगाए हैं या मनुष्यता की सेवा करी है? हमारा वहाँ सब प्रबंध है। हम अगर प्रधानमंत्री देश का जिदिया है तो हम भी जिदिया है। हम जब तक ये हमारे जो मौत के वारंट इसने जारी करे हैं इनको वापस नहीं लेता या रद्द नहीं करता, तब तक एक इंच भी जाएंगे नहीं, हम पीछे नहीं हटेंगे। हम यहाँ डेरे लाके रहेंगे, भले हमें छः महीने लग जाए, साल लग जाए। हमें आदत है सब परिस्थितियों से। हम रात बारिश में सोए हैं, हमें आदत है, हम एसी में भी सो सकते हैं और मोटर पे भी सोते हैं जब जीरी लगती है। लेकिन modi पहले चाय बेचता था, प्रधानमंत्री अगर किसानों की वजह से इसको दोबारा चाय बेचनी पड़ गई ना भाई, इससे बिकने वाली नहीं है ये बात है।
तो देखिए हम एक सवाल और लेते हैं इनसे। हम ये पूछ रहे हैं कि आपकी और सरकार की इतने दौर की बातचीत हो चुकी है और सरकार ने ये भी स्वीकार कर लिया है कि वो इसमें संशोधन के लिए तैयार है और एम एस पी पर गारंटी देने के लिए भी सरकार तैयार है, तो क्या ये संशोधन किसानों को पसंद है या फिर ये भी संशोधन किसानों के हित में नहीं है?
ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੰਸ਼ੋਧਨ ਇਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹਿੱਤ 'ਚ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਇਹ ਹਿੱਤ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨ ਉੱਪਰ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਰੋਡ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਕਿਉਂ?
ਦੂਜਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨੇ, ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨੂੰ ਮੀਟਿੰਗ ਵਾਸਤੇ? ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੀਟਿੰਗ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ ਅੱਜ ਤੱਕ। ਇਹ ਕਿਉਂ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਨੇ? ਜੇ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ? ਜੇਕਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿੱਲ ਸਹੀ ਸਨ, ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਇਸ 'ਚ ਕੋਈ ਹੇਰ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਕਾਫੀ ਹੇਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਜੇਕਰ ਹੁਣ ਇਸ ਨੂੰ ਹੇਰ ਫੇਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਕੈਂਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਮਝੌਤਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਸ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ।
आतंकवादियों को आतंकवादियों को जहाज में बैठाकर तो ये खुद छोड़ के आते हैं कतार, हमें आतंकवादी बता रहे हैं जी। प्रधानमंत्री पाकिस्तान में जाके जहाज बिना बताए उनका केक खाता है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के साथ, हमें आतंकवादी बोला जाता है जिसने सारे पूरी दुनिया को खाना खिलाया। हमें हरी क्रांति की कोई ज़रूरत नहीं थी। हमारे हमारी फसलें बर्बाद करती इन्होंने, नस्लें बर्बाद करती इन्होंने, सब मिली गेम है इनकी, सब लीडरों की मिली भुगत के साथ। एक बात आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ, अगर किसान रूपी मच मर गई, किसान खत्म तो हिंदुस्तान खत्म। किसान रूपी मच मर गई तो जो लीडर रूपी चिच्चड़ सब जो भी है, congress वाले हों, bjp वाले हो, भाई ये सब बर्बाद हो जाएंगे। किसान से पंगे मत लो, किसान के जो काले कानून है उनको वापस करो और किसान खुशी खुशी अपने घरों को तभी लौटेंगे।
किसान एकता किसान एकता।
जिंदाबाद।
देखिए इनका ये कहना। अब इनसे एक सवाल और ले लीजिए।
narender modi तेरी कब्र खुदेगी, आज नहीं तो कल खुदेगी। modi तेरी कब्र खुदेगी, आज नहीं तो कल खुदेगी। किसान एकता जिंदाबाद। काले कानून।
देखिए वहां पर भी आप देख पा रहे होंगे महिला मोर्चा जो है और किसान सभा के सदस्य नारा लगाते हुए जा रहे हैं। देखिए वहां पर आप देख पा रहे होंगे भीड़ इकट्ठी हो चुकी है और अलग अलग क्षेत्रों से किसान यहां पर पहुंचे, पंजाब से किसान यहां पर पहुंचे हैं। पंजाब के किसान हरियाणा के अपने किसान भाइयों के साथ डटे हुए हैं और इस संघर्ष में उनका साथ दे रहे हैं। छब्बीस तारीख को आह्वान किया गया था दिल्ली की तरफ कूच का और उससे पहले से किसान जो है बॉर्डर पर बैठे हुए हैं और अब इन्होंने जो है ये Toll टैक्स को सील कर दिया है। भारत में हर जगह पर ये tax toll tax seal किए गए हैं और ये Toll टैक्स को अभी बंद करवाने की मांग कर रहे हैं कि Toll टैक्स ना लिया जाए। और आप देख पा रहे हैं वाहन बड़ी मुश्किल से ही यहाँ से गुजर रहे हैं। केवल एक जो है वो टोल लाइन यहाँ पर चालू है जहाँ से वाहन जो है आगे जा रहे हैं और सब यहाँ पर बैरिकेड्स लगाकर बंद कर दिए जा चुके हैं ताकि कोई भी वाहन आगे ना जा पाए। ये प्रदर्शन का एक तरीका जी जी देखिए किसानों का ये भी कहना है कि यहाँ पर इनका फास्टैग चालू है, टोल जो है लिया जा रहा है लोगों से,
मेन मुद्दा ये है, फास्ट टैग चालू है इनका, का पैसे काट रहे, ये बोलो ना आप।
ऑटोमेटिक पैसा कट रहा है यहाँ से जो।
ऑटोमेटिक पैसा लिया जा कट रहा है, लोगों से पैसा लिया जा रहा है, इसे किसान बंद करवाना चाहते हैं। और देखिए और भी वाहन यहाँ पर किसानों के आ चुके हैं। मैं कैमरामैन से निवेदन करूंगा कि कृपया इन्हें दिखाई। देखिए ये किसानों के वाहन यहाँ पर आए हैं, आप देख पा रहे होंगे इन्हें। इस इनमें किसानों के लिए सुविधाएं भी है कुछ। देखिए पानी की टंकी यहाँ पर लेकर आई गई है और कुछ किसान भी अंदर बैठे हुए हैं। आप देख पा रहे होंगे ये किसानों के लिए जो है तैयारी है। यहाँ पर भी किसान प्रदर्शन करने की तैयारी में है। आप देख पा रहे होंगे भीड़ इकट्ठी है सामने। और देखिए पंजाब से भी अपने किसान भाइयों की सहायता के लिए जो है किसान आए हैं। देखिए।
आपसे एक प्रश्न था कि आप आपके नेताओं की जो है सरकार से बातचीत हो चुकी है, तो नेताओं ने अब क्या निर्धारित किया कि उनको कानून में क्या पसंद नहीं आया और अब आगे की प्रतिक्रिया क्या होगी उनकी?
ਬਹੁਤ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ। ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜੇ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਰੱਦ ਕਰਾਉਣੇ ਨੇ। ਹਾਂ,
तो इसमें जो सरकार ने संशोधन किया था, क्या वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आया?
ਆ ਬਚਿਆ।
क्या बात हुआ?
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ, ਅੱਜ ਦਸ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਧਰ ਸਾਡੀ ਦਸ ਟਰਾਲੀਆਂ ਭਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਫੇਰ इधर आएंगे दिल्ली। अभी जो ये टूल चल रहे हैं, जितने भी टूल चल रहे हैं अमृतसर से लेके दिल्ली तक, सभी टूल बंद करा के हम जाएंगे। हरियाणा में टूल चल रहे हैं, पंजाब में तो पहले ही बंद है, दो महीने हो गए। अभी हरियाणा में चल रहे हैं, अभी ये करनाल के पास टूल है, इसको बंद करा के जाएंगे। इसमें दो घंटे बैठेंगे, किसानों को बैठा के जाएंगे। इसके आगे वाला भी टूल है, अम्बाले वाला भी बंद करा के जाएंगे।
आप पंजाब से हैं, तो पंजाब में सरकार क्या सुविधाएं दे रही है आपको इस समय?
हम पंजाब से हैं।
पंजाब सरकार क्या सहयोग कर रही है आपका?
भैया, सरकारों की बातें नहीं करते हम, सरकार जो मर्जी करे, हम किसान की बात करते हैं, किसान के नाल खड़ेंगे। हम सरकार को कोई नहीं जानते नहीं है, सरकार जो चाहे करी जाए, हम आपका काम करेंगे।
तो किसान सरकार से ये मांग करे कि ये कानून वापस ले ली जाए, लेकिन बदले में कोई ऐसा कानून जो किसान चाहते हो कि हमारी सुविधा के लिए बना दिया जाए, हमारी सहूलियत के लिए, क्योंकि शायद सरकार पहले कुछ जैसे छः हज़ार रुपये सालाना का सरकार ने चालू किया था, तो ऐसी कुछ सुविधाएं या ऐसा कोई कानून जो आप इससे अलग चाहते हो सरकार से?
सर, हम हमारे को कोई पैसा नहीं चाहिए, हमारे को एक महीने का दस हजार दे दे किसान को, हमारे को सरकार से पैसा नहीं लेना। हम आपकी कमाई का पैसा पैसा खाएंगे, हमारे को रेट चाहिए, हमारी फसल का रेट चाहिए, हम किसी से पैसा नहीं लेना, सरकार से कोई सुविधा नहीं चाहिए।
सरकार सरकार एम एस पी की गारंटी देने के लिए तैयार हो चुकी है।
सर, जो मर्जी दे, हम आपकी गारंटी से जाएंगे, जब चाहे तब जाएंगे, सरकार हमारे को उठा नहीं सकती।
तो एक प्रश्न ये भी उठ रहा था, पहले जो है ये मांग उठती है कि आ, मंडी में जो बिचौलिए हैं, आड़ती हैं, वो किसानों का शोषण करते हैं, ये आवाज़ कई बार उठ चुकी है। अब यदि किसान चाहे तो वो अपनी फसल किसी को बेच सकता है, किसी को भी।
भैया, ये तो सब सरकारें झूठ बोल रही है, ये यही काम चल रहा है। हमारी ट्रांसपोर्ट है संधू रोड लाइन, हम ऐसे बिहार में जाते हैं, यूपी में जाते हैं, हम कभी गए, कोई भी किसान हरियाणा से पंजाब से कभी गया फसल यूपी में लेके, कभी बिहार में गया कभी लेके? हम दस दस ट्रक इधर से, अब कितना किसान इसने पकड़ा हुआ है ट्रक, अभी दो तीन सौ ट्रक पंजाब में पकड़ा। क्यों किसान है इधर पंजाब में हरियाणा में बेचने आता है? ये सब झूठ बोलते हैं। उन लोगों को बहुत बुरा हाल है। वो इधर पंजाब में हरियाणा में आन के काम करते हैं लोग, वो किसान खुद इधर काम करते हैं। ये सरकारें झूठ बोल रही है सब, ये जो भी काम है, हमारे को कुछ चाहिए ही नहीं, हमारे को जो सिस्टम है पुराना सिस्टम चाहिए, हमें हमारे को नया सिस्टम कोई नहीं चाहिए।
एक सवाल और यहाँ पर उठ रहा है कि अकाली दल से जो है प्रकाश सिंह बादल, उन्होंने अपना पद्म विभूषण लौटाने की बात कही है, और हरसिमरत कौर जो कि केंद्रीय मंत्री वो इस्तीफा दे चुकी हैं। लेकिन जब कानून बना था तब वो एन डी ए सरकार के साथ गठबंधन में थे और कानून जो है उनकी देखरेख में बना था, तो वो किसानों के साथ है या केवल ये राजनीतिक खेल चालू है?
ये तो देखो उनका अपना मामला है, किसने वो अपना जो क्यों दिया, किस लिए दिया, किसानों से कोई लेना देना नहीं है। किसान जो अपनी मांग अपना खुद लड़ रहा है और आगे भी लड़ेगा और लड़ता आया है।
देखिए, एक बात, एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि सरकारें जो हैं किसानों के समर्थन में उतर चुकी है। जो विपक्ष है, विपक्षी पार्टियां, congress है या फिर aam aadmi पार्टी है, तो ये पार्टियां जो है किसानों के समर्थन में है या फिर अपने किसान क्या मानते हैं, ये पार्टियां किसानों के समर्थन में है या केवल ये राजनीति करने के लिए उतरी हैं?
किसान की कोई पार्टी नहीं है, किसान अपने में एक पार्टी है। हमें ना किसी कोई bjp से मतलब है, ना हमें किसी congress से मतलब है। हमें सिर्फ अपने वाजिब दाम मिले हमारे जो फसलों के हैं। हमने रही बात एम एस पी की, एम एस पी इन्होंने अभी लागू किया पूरे हरियाणा से बाजरा कितना, बाजरा इन्होंने उन्नीस सौ कितना लागू किया और ग्यारह सौ बिक रहा है। फार्मर मान लीजिए अगर आपकी, इन्होंने कहा भी कोई भी किसान कहीं भी अपनी फसल बेच सकता है, कौन बेच सकता है, किसके पास इतना टाइम है कि यहाँ से लेकर यू पी में जाएगा या पंजाब में जाएगा, पंजाब हरियाणा में आएगा, किस कितना टाइम है किसके पास में। दूसरी बात आप ये देख लो, अभी राजस्थान से किसान आया बाजरा लेकर के, हरियाणा में घुसने नहीं दिया उन लोगों को, तो कैसे कैसे आज़ादी है, कैसी कौन सी एम एस पी की बात होगी है। हमें सिर्फ वाजिब दाम, हमारे जो फसलों के दाम है, जो हमें किसी से कोई मतलब नहीं है।
देखिए, किसान भाइयों का यहाँ पर यह कहना है कि सरकार से इन्हें कोई लेना देना नहीं है, चाहे सत्ताधारी पार्टी हो या विपक्ष, कोई भी किसानों के कभी समर्थन में नहीं है। इन्हें केवल अपनी फसल का जो है वाजिब दाम चाहिए, अपने एम एस पी को ये बरकरार रखने की मांग चाहते हैं कि इन्हें एम एस पी की लिखित में गारंटी दी जाए। और साथ ही इनकी मांग यह है कि सरकार इन कानूनों को समाप्त करे और इनकी जगह कुछ किसानों के लिए अच्छी व्यवस्था करे, यह इनकी मांग है। और देखिए, किसानों के लिए कुछ व्यवस्था सामने दिखाई दे रही है। यहाँ पर ऐसा लगता है कि कुछ व्यवस्थाएं, कुछ सामान यहाँ पर दिख रहा है। किसान बैठे हुए हैं, पंजाब के किसान यहाँ पर है, हरियाणा के किसान यहाँ पर है। अपने किसान भाइयों के समर्थन में पंजाब के किसान उतरे हैं। हालांकि पंजाब में यह कानून अभी लागू नहीं किया गया है और पंजाब की वर्तमान सरकार जो कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार है वो किसानों के पक्ष में उतर चुकी है, लेकिन फिर भी किसानों का मानना है कि सरकारें केवल राजनीति कर रही हैं, यह कोई भी सरकार किसानों के पक्ष में नहीं है। और देखिए, अब आगे की बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे वरिष्ठ संवाददाता कुलदीप। तो मैं निवेदन करूंगा कि वो आए और आगे की घटनाक्रम की जानकारी हमारे दर्शकों को दे। आप the charcha twenty four पर लाइव देख पा रहे हैं इसे, प्लीज इसे ग्रुप में शेयर जरूर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक यह पहुंच सके। कुलदीप।
जी राम राम जी सारे साथियों ने, जितने भी साथी आप एक बार वीडियो को देख रहे हैं तो एक बार इसको शेयर जरूर कर दो, क्योंकि पानीपत की बात करें तो हम पानीपत के Toll टैक्स पर खड़े हैं। मेरे पीछे देख सकते हो पानीपत का Toll टैक्स है और Toll टैक्स को किसानों द्वारा खोल दिया गया है, पूर्ण रूप से फ्री कर दिया गया है। तो देखना ये होगा कि अभी भी यहाँ पे Toll टैक्स कट रहा है, क्योंकि बहुत सारी जो ऊपर मशीनें लगी गई है जिन पे कोड होता है, गाड़ी निकलने के बाद एकदम कोड स्कैन हो जाता है और अकाउंट से बीस मिनट के बाद पच्चीस मिनट के बाद जो पैसे कट जाते हैं। तो वो चीज़ देखेंगे वो चीज़ हुई है या नहीं हुई है। तो किसान बैठे हैं यहाँ पर, किसान जो हितैषी, जो जो मतलब मेरा साथी जो है जो इस वीडियो को देख रहा है, किसान हितैषी है, तो इस वीडियो को एक बार शेयर टू ग्रुप कर दो। आप वो हो जो किसान आंदोलन को और बढ़ा सकते हो, क्योंकि सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो इस चीज़ को आप आगे आगे शेयर करके अपना भी किसान आंदोलन में हाथ लगा सकते हो। तो और किसान जो ये है नेता है, किसान लोग हैं यहाँ पर बैठे, उनसे बात करके देखेंगे क्या रणनीति बनाई है, ये आगे क्या होगा। एक बार वीडियो को सारे शेयर कर दो। तो देख सको आप मेरे पीछे जो किसान है बैठे हैं यहाँ पर धरने पे, और Toll टैक्स को खोल दिया गया है, कोई भी गाड़ी का टोल नहीं लग रहा। तो सारी बातें पूछेंगे, क्या रीज़न है, क्या बात है, क्या नहीं है। तो हमारे जी तो इधर बैठ जाते हैं, बात करते हैं जी। आज की जो रणनीति बनाई है जी Toll टैक्स खोलने की, Toll टैक्स को फ्री करने की, इस तक कितना असर पड़ेगा सरकार पर?
देखो, सरकार के मानने के ऊपर असर तो पड़ा तो किसी चीज़ का पड़ जाना पड़ा तो उन पर तो जब सोन लाग रहे हैं तो सोन लाग रहे हैं, फिर वो असर के पड़े था उन पर।
जी जी।
तो बेशरम आदमी तो जब पल्ला उठ के उखाड़ कर सो जाए फिर क्या मानना था उसका, क्या असर पड़ना था।
जी जी
शर्म वाले को तो बहुत कुछ असर पड़ता है।
जी।
तो इसको देखो, कर तो रहे हैं, असर के लिए कर रहे हैं।
जी। एक किसान आंदोलन दो हजार उन्नीस सौ छह में आया था जी भारत के अंदर, जो नौ महीने चला था। इस किसान आंदोलन का क्या लगता है आपने, कितना चल सका है?
कोई म्याद नहीं इसकी, कितने दिन चल सकता है क्योंकि किसान अपनी जब जिद पाते हैं नहीं बहुत कुछ कर देते हैं क्योंकि इनमें इतनी ताकत है जो धरती का सीना चीर के अन्न पैदा करता है।
जी। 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 बिल्कुल।
तो तो आंदोलन तो क्या चीज़ है, वो तो एक बैठ के हाँ इधर उधर टाइम पास करके भी आंदोलन कामयाब कर सकते हैं।
जी जी। तो आ, खट्टर का एक बयान आया था थोड़े दिन पहले, देखा भी होगा आपने जी, तो कहते हरियाणा का तो कोई जाए नहीं रहा उड़ा है, तो कितना आ गया जी?
समझे। तो फिर हम नहीं, हम कोई पाकिस्तान तो, तो आ नहीं रहे, हम हरियाणा के हैं।
बिल्कुल
हम वहाँ दूध भी पचाते हैं, सब्जी पचाते हैं, और हम अब टोल फ्री करवा रहे हैं भी तो हम हरियाणा के हैं। हरियाणा वहाँ इतनी सेवा कर रहा है, जितने पंजाब के भाई आ रहे हैं उनने जाके देखो ना, खट्टर तो कुछ कह लो बैठ के अपने कोठी में बैठा है, लाखों के करोड़ों की गाड़ियों में चलता है, तो उसमें क्या दिखता है भाई जमींदार का दुख क्या है।
जी बिल्कुल
जो छोटे छोटे बच्चों लेकर अपने वहाँ डेरा डाले हुए हैं, रात को जैसे आज बारिश हुई है तो उन्होंने पता नहीं कितना तकलीफ उठानी पड़ती है।
जी। बाबू जी आपने देखा होगा दो हज़ार चौदह से पहले की बात करा है तो ओपी धनखड़ की बात करा है, सुभाष बराला की बात करा है, अरे उन्नीस से पहले की बात कर लो, दुष्यंत चौटाला की बात करा, किसानों के आवाज अपने ऊपर उठ के आए थे।
तो ऐसा है,
तो क्या लगा आपने, ये किसान नेता है कि वो जुमलेबाजी कर रहे हैं?
जुमलेबाजी राज के लिए जुमलेबाजी करते हैं। धनखड़ हमने देखा था उनका फोटो बराला का, वो नंगे डांस कर रहे थे कपड़े उतार के और जब तो वह किसान तैसी हो रहे थे, आज मैंने कहा है भाई किसान गलत है, तो इसका मतलब उन स्वार्थ के लिए किसान नहीं दिखता, अपनी कुर्सी दिखे उन्होंने, और अपनी कुर्सी बचाने के लिए तो वो कुछ भी कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, जी। हाँ। जी बिल्कुल। युवा साथी सा, हमारे साथ है बड़े भाई, एक बार अपना नाम और बता दो।
साहिल देशवाल एडवोकेट।
जी साहिल देसवाल जी, बड़े भाई, जैसे भी दुष्यंत चौटाला है, ये किसानों के बाद बनकर ऊपर उठ के आए थे, युवा चेहरा था, युवा साथ जुड़ गए थे, बहुत सारी पार्टियों के उसके साथ आ गए थे। अब क्या ऐसा लग रहा है भाई वो युवा के साथ खड़ा है, किसानों के साथ खड़ा है कि नहीं खड़ा?
उन्होंने धोखा दिया है पूरे हरियाणा को, युवाओं को, किसानों को, सबको, सबके साथ उन्होंने धोखाधड़ी करी है, जिसका फल उसको बहुत ही जल्द मिलने वाला है।
जी।
मैं बताता हूँ किसके साथ खड़ा है। वो नोटों के साथ खड़ा है
जी,
बिल्कुल।
वो किसी के साथ नहीं। वो अपना नोट इकट्ठे कर रहा है, उसने किसी का नहीं, चाहे किसान मरो चाहे जमींदार मरो चाहे कोई भी मरो वो तो रोज अपने उस आमदनी है उसकी वो इकट्ठी कर रहा है।
जी,
वो कहता है नहीं मैं किसान के साथ खड़ा हूँ, कहाँ खड़ा है किसान के साथ? वो तो अपनी कोठी में बैठा है। किसान के साथ तो यहाँ पब्लिक है, जो किसान है वो खड़े हैं।
जी बिल्कुल। देखो, कहना है कि लोगों का जो किसान है वो किसान के साथ खड़ा होगा। हालांकि मैं बताना चाहूँगा हर व्यक्ति किसान है। यहाँ पर अगर कोई मजदूर है वो भी एक किसान है, क्योंकि अन्न खाना है, जो अन्न खाता है वो किसान ही है। तो कहने की बात है जी, जो अन्न खाता है वो किसान ही है एक तरीके से।
किसान नहीं, सभी किसान खाते हैं, इसके बाहर बगैर तो जिंदगी नहीं। ये तो पेट में पड़ेगा तो चलेंगे, अनाज पड़ेगा तो अनाज पैदा होगा तो खाओगे, ना पैदा होगा तो कहाँ से खाओगे, कहाँ से बात करेंगे, कहाँ से लड़ाई लड़ेंगे, ये तो आप मान के चलो।
बिल्कुल। जी।
तो वो कहता चो देवीलाल का, मेरे में देवीलाल का क्या उसमें, देवीलाल ने तो प्रधानमंत्री पर छोड़ दिया था किसान के लिए, देवीलाल ने मुख्यमंत्री पर छोड़ दिया था, देवीलाल ने एम एल ए पर छोड़ दिया था, देवीलाल ही क्या रिस्क करेगा?
जी। जी। जी बिल्कुल।
वो तो देवीलाल का नारा लेके बन गया और अपनी मौज ले रहा।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी
पूछने भी नहीं आते ये तो कि कौन क्या बट क्या दिक्कत आ रही, क्या परेशानी आ रही।
जी जी। बाबूजी से बात करेंगे। बाबूजी, एक किसान से मैं बात कर रहा था, तो किसान ने एक बड़ी अच्छी बात बताई हमें। बोला कि ना एक किसान ना किसान जब कहलाता है जब उसका पैदा करे अन्न किसी के पेट में जावा है। तो इसमें कितने की सच्चाई है?
देखिए, किसान और मजदूर ये दोनों मिलकर धन धरती में धन पैदा करते हैं।
जी जी
जितने भी अनाज किसान और मजदूर मिलकर बोते हैं और हर आदमी तक वो अनाज पहुंचता है।
जी हाँ।
जो भूखा सोता है उसको वहाँ तक ही पहुंचता है और अमीर आदमी भी उसी अनाज को खाता है।
बिल्कुल।
लेकिन ये जो सरकार है इसमें सियासत खेल रही है। किसानों और मजदूरों के हकों को अडानी अंबानी को बेच दिया है और हिंदुस्तान, जो modi जी कहते थे कि मैं देश नहीं बिकने दूंगा, सारा हिंदुस्तान बेच दिया कोरोना काल में।
जी बिल्कुल।
एयर इंडिया बेच दिया, रेलवे बेच दिया है।
जी।
जो लोकल ट्रेन नहीं चलती, जो ट्रेनें पूंजीपतियों को बेची हैं वही चल रही हैं।
जी बिल्कुल।
सभी गाड़ियां एसी जो हवाई जहाज तक के किराए उनके बराबर हैं और कुछ भी नहीं छोड़ा।
जी।
इस कोरोना काल में modi जी ने, शाह जी ने जितने भी देश के पूंजीपति हैं, बड़े बड़े इजारेदार हैं, पूरा हिंदुस्तान को बेच दिया है। अब कृषि को और पोस्टल विभाग, एल आई सी, ये कुछ विभाग बचे हैं जो सरकार बेचने जा रही है।
जी जी
और ये जो ठेका कृषि का बड़े बड़े गोदाम बन जाएंगे, जब स्टॉक हो जाएगा वो अपनी मन मर्जी से बेचेंगे।
बिल्कुल।
ये गरीब को भी खरीदना पड़ेगा और किसान को भी दोबारा अपने आप खरीदना पड़ेगा। जब किसान की फसल मंडी में आती है तो उसके भाव गिरा दिए जाते हैं जानबूझकर, और जब स्टॉक हो जाती है कुछ महीने के बाद उसकी कीमत पाँच गुना दस गुना हो जाती है। इस लूट के खिलाफ ये आंदोलन है। उस तीनों कानून जो लाए गए हैं, बड़े बड़े इजारादारों को स्टॉक करने की, लूट करने की ताकत दे दी है। उस लूट के खिलाफ किसान और मजदूर, और अब तो जन जन का आंदोलन हो गया है, हर आदमी इसके साथ जुड़ गया है। ये सरकार इस आंदोलन को दबाना चाहती है, हम इसको नहीं दबने देंगे, हम इनके साथ हैं और इस आंदोलन को हम सलाम करते हैं और हिंदुस्तान की जनता इनके साथ है।
जी
जो आज जियो के बाद बी एस एन एल का हुआ है ना, जियो के बाद बी एस एन एल का, वो करना चाहते हैं हमारे साथ, जो कि होकर नहीं रहेगा।
हाँ बिल्कुल, जी
आप कहीं भी चले जाओ, किसान से आप दो गाजर मांगोगे ना, आपको चार मिलेंगी।
बिल्कुल सही,
मॉल में आके एक कैंडी मांगे, एक टॉफी मांगोगे ना फ्री में, आपको वो भी नहीं मिलेगी।
वो भी नहीं मिलता
इंडायरेक्ट वे में किसान आंदोलन वही है।
जी।
अब समझ रहे हो इस बात?
युवा साथियों, आप बड़े भाई वकील हो, एडवोकेट हो, युवा साथियों ने ना एक मुहिम छेड़ दी सोशल मीडिया पे, रिलायंस के खिलाफ, जियो के खिलाफ, अडानी के खिलाफ, अंबानी के खिलाफ। ठीक मानो इसने आप?
बिल्कुल सही है।
जी
इन्हीं तो इन्होंने यहाँ पानीपत की बात करते हैं हम, यहाँ नौलखा के पास इन्होंने सौ एकड़ जमीन ले ली। इनको इन पॉलिसीज के अकॉर्डिंग पता था सब कुछ, इन्होंने किया, अपने पुराना हिसाब देखा था पहले, ये पता उनको पता ऐसी पॉलिसी बनी इन्होंने ही बनवाई है, तभी तो उन्होंने यहाँ कर लिया ताकि स्टॉक कर सके सब कुछ।
जी
उसी के हिसाब से तो बाइकआउट तो करना ही चाहिए ऑटोमेटिक, सीधी सी बात है ये तो।
जी बिल्कुल।
बिल्कुल।
Thank you बड़े भाई साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये देख सको आप किसानों का जो दर्द है, जो दुख है, बहुत कुछ बता रहे हैं। कभी सौ एकड़ की बात है जो कि अडानी ग्रुप ऑफ द्वारा जो नौलखा के अंदर गोदाम बनाए जा रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो बताने लग रहे हैं। तो और तक बात करके देखेंगे, माताएं बैठी उनसे बात करके देखेंगे कि जुनून है कि भीतर है, किसान आंदोलन लेके किस तरह की रणनीति बनाने लग रहे हैं। तो इधर बैठ जाते हैं, इनसे बात करने की कोशिश करेंगे। जी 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 आप मातृ शक्ति हो जी, किसानों के साथ खड़े हो, कितना हौसला कितने लिया हो
कितना ना लेंदे, माटी में माटी रल के जब काम करे ना, मजदूरी करे तो उस लाभ पे ही बन जाए।
जी? सरकार ना संशोधन लाने की बात कर रही है तीन बिला में, बोले कि हम कुछ चेंज कर देंगे, तो किसान क्यों नहीं मान रहे? पहले तो कह रहे थे किसान हमने चेंज करवा दो थोड़ा बहुत कुछ इसमें चेंज होना चाहिए, तो ये क्यों नहीं मान रहे?
असल में जो ये इनकी नीतियाँ है ना, किसान और ये मजदूर वर्ग जो ये महिला तबका ये अच्छी तरह समझ चुका है। इनके एजेंडे क्या मुख्य एजेंडे जो हैं बांटने के, तोड़ने के, उसे लेकर के अब तक जो महिला विरोधी भी रही है ये सरकार। आप देखते हैं पिछले पैंतालीस साल की जो महिला शोषण की दर है, जो बलात्कार के मामले है वो वृद्धि हुई है उनमें, ठीक है, उनको लेकर के अगर हम पूरे मुख्य रूप से बात करें तो ये जब से केंद्र में ये सरकार आई है, महंगाई भी आपको पता है पैंतालीस सालों में चरम सीमा पे, इन सभी को लेते हुए तो देखो महिला होने के नाते महिला कहीं ना कहीं किसान भी है, खेत में बराबर का काम करती है। अगर एक पुरुष होता है तो महिला, बच्ची और पत्नी, बहू, दो चार और भी महिलाएं शामिल होती हैं। तो महिला किसान होने के नाते भी और महिला होने के नाते भी इस जन संघर्ष को, इन जन मुद्दों को हमें जो आगे ले जाने की बात। और रही बात आप कह रहे हैं कि किसान जो है, पहले तो इस बात का कह रहे थे कि संशोधन, संशोधन तो इनके एजेंडे हैं तोड़ने का, जो ये और ये एजेंडे हैं इनके तोड़ने का, धीरे धीरे करके इस आंदोलन को तोड़ा जाए। और उसी के साथ साथ क्या ये लिखित में देते हैं कि इस तरह का, ये कुछ भी लिखित में इनका कुछ नहीं होता, ये सिर्फ बकते हैं और एक माइक या कुछ इनके आगे आगे बोल दिया, बोल देना। पीछे का नोटबंदी हुई थी, काला धन वापस लाने की बात हुई, पंद्रह पंद्रह लाख देने की बात हुई, क्या पंद्रह पंद्रह लाख सबकी जेब में आ गए? नहीं आए। तो ये कहना कुछ है, इनका दिखावा कुछ है, करते कुछ है। तो इनके दिखावे पे अब जनता समझ चुकी है, महिलाएं समझ चुकी है, इनके दिखावे बहकावे में हम नहीं आने वाले हैं। हम मजबूती से किसानों के साथ खड़े हैं, किसानों के संघर्ष में उनके साथ रहेंगे।
जी बिल्कुल, जो मातृशक्ति है वो कह रही है अभी हम किसानों के साथ खड़े हैं, उनके कंधे से कंधा मिला के खड़े हैं। उनकी बहुत बहुत सारी बातें जो बता रहे हैं कि ना एक महिला जो होती है पुरुष के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खेत में काम करती है, एक पुरुष ही किसान नहीं होता, महिला भी किसान होती है। तो बहुत सारी बात है। तो आप पीछे देख सकते हो टोल, जो कि Toll टैक्स है वो खोल दिया गया है। अभी इस चीज़ का कंफर्म नहीं हो पा रहा, अभी Toll टैक्स कट रहे हैं नहीं कट रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया कि फास्ट ट्रैक जो कि लगे हुए हैं उससे क्या होता है कि ना गाड़ी का टोल जो कट जाता है, बाद में फिर उसका मैसेज मैसेज आता है, पता नहीं लगता। तो सारी चीज़ें किसान जो नेता है यहाँ पर बैठ चुके हैं, किसान जो लोग हैं, किसानों के जो साथी है, सभी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। पानीपत Toll टैक्स के ऊपर हम खड़े हैं। तो मैं अपने सहयोगी से निवेदन करूँगा वो आए आगे, आगे, आगे अगला जो मोर्चा है वो संभाले।
बिल्कुल कुलदीप, धन्यवाद, आपने हमें अवसर दिया। और देखिए यहाँ पर मातृशक्ति बैठी हुई थी, आपने जैसा कहा कि ये महिलाएं भी किसान हैं, क्योंकि पुरुष ज़्यादातर बाहर काम करते हैं और महिलाएं ही अधिकतर खेतों में काम करती हैं। जो खेतों से गेहूं काट कर लाने हैं, जीरी काट कर लानी है, फसलें जो भी लेकर आनी है उन्हें व्यवस्थित करना है, वो काम आज के समय में अधिकतर महिलाएं ही करती है। महिलाएं ही खेतों में काम करती हैं, उन्हें ही खेतों में काम करते हुए अधिकतर देखा जाता है। इसलिए महिला ये इस समय बैठी हुई है किसानों के समर्थन में, ये खुद भी किसान है और किसानों का ही ये आंदोलन है, इसलिए सब किसान यहाँ पर बैठे हुए। देखिए अलग अलग पार्टियों से, अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति से ये महिलाएं हैं, ये मातृशक्ति है, और अखिल भारतीय किसान सभा यहाँ पर बैठी हुई है। अलग अलग किसान संगठन इस आंदोलन में उतरे हुए हैं, उन्होंने मोर्चा संभाला हुआ है। और आसपास आप भीड़ देख सकते हैं, शांतिपूर्ण तरीके से यहाँ पर किसान प्रदर्शन कर रहे हैं, कोई हिंसा की घटना की अंदेशा यहाँ पर नहीं है, कोई भी ऐसा अनुमान नहीं लगा सकते कुछ होगा यहाँ पर, बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से। और देखिए यहाँ पर इनके लिए कुछ व्यवस्था की गई है, आपस में ही किसान भाइयों ने एक दूसरे के लिए व्यवस्था की है, चाय की व्यवस्था है यहाँ पर, थोड़ा सा नाश्ता भी इन्होंने किया है। हो सकता है कि ये घर से भोजन करके भी ना निकले हों, इसके लिए शायद कुछ किसान दिल्ली से भी यहाँ पर सीधे आए हैं, तो इसलिए थोड़ी चाय पानी की व्यवस्था इनके लिए की गई है। आप देखिए वहाँ पर भी किसान बैठे हुए हैं, हाथों में झंडे लिए हुए हैं, लाल झंडा जो कि क्रांति का प्रतीक माना जाता है वो भी इनके हाथ में है। आप the charcha twenty four पर देख पा रहे होंगे। प्लीज इसे सभी ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए ताकि अधिक से अधिक लोगों तक ये।
बड़ी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं कि भारत पेट्रोलियम का निजीकरण हो चुका है, तो आपको कुछ ही पलों में पता लग जाएगा किसको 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 भारत पेट्रोलियम मिला। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो इस न्यूज़ को।
और एक बड़ी खबर अभी हमारे सामने आई है कि भारत भारत पेट्रोलियम उसका निजीकरण हो चुका है। और सबसे महत्वपूर्ण सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह देखना होगा कि किसे उसके उस लीज पर दिया गया है, किसे उसका जो है जिम्मा सौंपा गया है भारत पेट्रोलियम को। भारत पेट्रोलियम का निजीकरण हो चुका है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। और जैसा कि किसान आरोप भी लगा रहे, इससे पहले भी सरकार पर आरोप लगते रहे कि सरकार निजीकरण का काम कर रही है, अंबानी अडानी को सरकार अमीर बनाने का काम कर रही है। ये आरोप सरकार पर बहुत बार लग चुके हैं, bjp पर लग चुके हैं। इसलिए अब देखना यह होगा कि भारत पेट्रोलियम किसे जो है किसे सौंपा गया, इसका जिम्मा किसे सौंपा गया है। भारत पेट्रोलियम का निजीकरण कर दिया गया है। पहले भी सरकार पर यह आरोप लग चुके हैं कि वो निजीकरण का काम कर रही है और इसी काम को इसी काम को आगे बढ़ाते हुए सरकार ने भारत पेट्रोलियम का भी निजीकरण कर दिया। एक बहुत बड़ी घटना ये हमारे सामने आई है।
पर डाल रहे हैं मास्क, डोला मास्क, ब्लैक कपड़े डाल रहे हैं, नीचे बैठे।
अच्छा,
बिट्टू मलिक है, पूर्व सरपंच है, पूर्व सरपंच है उगरा खेड़ी।
ये जवान चालीस साल का आदमी है। अच्छा, यूं बोलने लग रहा है। कहाँ के सरपंच है? और देखिए हमारे साथ बातचीत करने के लिए यहाँ पर बिट्टू मलिक है, उगराखेड़ी गांव के पूर्व सरपंच रह चुके हैं। आइए हम इनसे जानना चाहते हैं, आप किसान हैं या फिर किसानों के समर्थन में आए हैं?
किसान यूनियन के सदस्य हम पानीपत जिला
जी देखिए किसान यूनियन के सदस्य हैं और आइए हम इनसे जानते हैं कि इनकी क्या मांग है, हरियाणा के किसानों की क्या मांगे हैं सरकार से।
पूरे देश के किसानों की मांग है, तीनों काले kala kanoon वापस लो।
देखिए एक बात महत्वपूर्ण यहाँ पर है कि राजस्थान में और बिहार में जबकि ये कानून लागू किए जाने थे, लोगों को पता था, उसके बाद भी bjp ने वहाँ पर जो है अच्छी परफॉर्मेंस दी है और जीत भी हासिल की है। तो वहाँ के लोगों का ऐसा क्या विचार, आपने कहा कि पूरे भारत के किसान एकत्रित है, तो वहाँ के जो किसानों ने bjp पर कैसे यकीन दिखाया?
bjp पर यकीन नहीं दिखा उन्होंने, जो वहाँ के लोग थे वो इस चीज़ को समझ नहीं पाए। ये पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिकल बात जानेंगे। हमारे किसान जो है ना, किसान तो वोट देने गया ही नहीं। शहर में ये पार्टी बिजनेसमैन की पार्टी है। किसान अब आप देख रहे हो, किसान तो सड़कों पे पड़ा वहाँ। इस ठंड में भी, और वो एक मैनेजमेंट से सरकार चला रहे हैं, मीडिया उनका साथ दे रही है। आप जैसे लोग लोकल भाई हमारी सुन रहे हो तो सुनते भी नहीं।
देखिए, एक महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, पिछले दिनों एक किसान भाई की मृत्यु भी हो चुकी थी और सर्दी बढ़ रही है, कोहरा बढ़ता जा रहा है, ऐसे में जहां घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है, ऐसे में किसान सड़कों पर है, तो किसान भाइयों को क्या क्या समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है इस समय?
ग्यारह किसानों की लगभग मौत हो चुकी है वहाँ आंदोलन में धरने पे। एक पत्थर पड़ा है बंगाल में, जो इनका प्रदेश अध्यक्ष नड्डा, एक पत्थर, सारी मीडिया ब्रेकिंग news में उस पत्थर को दिखा रही है। ये ग्यारह किसान मर गए, इनकी कोई वैल्यू नहीं। ये अपने हक की लड़ाई मांग रहे हैं, कोई पाकिस्तानी कोई खालिस्तानी, बकवासबाजी कर रहे हैं। लाल बहादुर शास्त्री ने एक नारा लगाया था, जय जवान जय किसान। modi ने नारा दे दिया, मार किसान मार जवान। ये ये काम कर रहे हैं, उल्टा कर रहे हैं देश के लिए। किसान क्या मांग रहे हैं? किसानों को पता नहीं कौन से किसान है। मैं आपसे कोई चीज़ मांगने जाऊंगा तभी तो आप दोगे। ये तो हो रहा है भाई, ये पेप्सी पी लो नहीं पींदे ने, पी लो फायदे में, नहीं पींदे पी लो फायदे में, वो देना चाहते हम लेना नहीं चाहते। जबरदस्ती तो हो रही है सिर्फ अडानी अंबानी के लिए। अभी आपको ज़्यादा दूर भी नहीं, हमारा गांव है नौथा, वहाँ कितना बड़ा भूमि खरीदी झूठ बोल करके रेलवे प्लेटफार्म बनेगा।
नौथा में
और इससे बड़ा सबूत क्या दे किसान? कोई भी फसल एम एस पी नहीं गिरी खरीदी गई यहाँ पे।
हालांकि सरकार ये घोषणा कर चुकी है कि वो एम एस पी की गारंटी देने के लिए तैयार है, लेकिन क्या किसान इस बिल को भी मानने के लिए तैयार है कि आ, सरकार की इस बात को भी से भी वे संतुष्ट है?
कानून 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 बना दे, कोई दिक्कत नहीं।
जी। और आप आ, किसान इन तीन कानूनों के बदले क्या चाहते हैं सरकार से कि सरकार ऐसा क्या कानून बनाए जो किसानों के हित में हो, जो किसानों को लगता है कि ये हमारे हित में, क्योंकि ये जो कानून है किसान भाइयों के लिए बनाए गए थे, लेकिन हम देखने में देख रहे हैं कि किसान इन्हें अपने हित में नहीं मान रहे हैं।
एम एस पी
जिन किसानों के लिए कानून बनाया गया है वो इसे अपना हित में नहीं समझते। तो किसान सरकार से क्या चाहते हैं कि सरकार हमारे लिए क्या व्यवस्था करे?
वो कानून क्या जिसके लिए किसान कोर्ट में जा सकता? कानून कोर्ट में लड़ा जाता ना। जब किसान कोर्ट में जा ही नहीं सकता वो काय का कानून, वो धक्का है जो हमने कर दिया, फाइनल है।
तो जैसा कि अब ये पेट्रोल पंप, ये जो टोल प्लाजा है, यहाँ पर किसान धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, इन्हें फ्री कर, किया जा रहा है, तो अब आगे की आपकी क्या रणनीतियाँ हैं?
भारतीय किसान यूनियन ने अपील की है, अपील पे इन्होंने हमारी बात मान ली, सरकार किसानों का साथ दिया, टोल वालों ने, इनका भी हम धन्यवाद करते हैं।
अच्छा, तो सरकार और किसानों के बीच इस समय हिंसक रूप में क्या चल रहा है? क्योंकि जब यहाँ से किसान कूच कर रहे थे तो उस समय हम किसानों के साथ थे, प्रशासन ने पूरा किसानों के साथ कोऑपरेट किया, उन्होंने सामंजस्य स्थापित किया और कहीं पर कुछ थोड़ा बहुत ही जैसे वाटर कैनन का प्रयोग किया गया था और आंसू गैस के गोले दागे गए थे, लेकिन दिल्ली दिल्ली जाने से पहले सब कुछ शांतिपूर्ण रहा और प्रशासन और किसानों के बीच में किसी प्रकार की कोई हिंसा नहीं हुई। तो दिल्ली बॉर्डर पर किसान यूनियन के सदस्य पहुंचे, तो वहां पर ऐसा क्या चल रहा है कि किसान और सरकार के बीच में क्या क्या हिंसक घटनाएं हुई अब तक?
आपने देखा वो हरियाणा बढ़ने से शुरू कर दिया था ना, तो जैसे दूसरे देश की सेना आ रही हो, खड्डे खोदना, तार लगाना, कांटेदार तार किसान अपने खेत में लगा सकता जो उन्होंने लगा रखी।
उस पर मुकदमा दर्ज हो जाता है, कानून में है वो भाई अगर कोई कांटेदार तार लगाएगा अपनी रक्षा के लिए जंगली जानवरों से, उस पर पर्चा दर्ज हो जाता है। और इन्होंने किसानों के लिए कांटेदार तार लगाई, लेकिन किसान फिर भी पहुंचा। पहली सरकार ऐसी जो सड़क खोद रही है और किसान खोल रहे हैं, सड़क सरकार बंद करती है और यहाँ के किसानों ने खोल लिया है। हरियाणा किसान पहले कहने लगे हरियाणा किसान ही नहीं है। बड़े शर्म की बात, हमारे मुख्यमंत्री कौन सी देश से आए हुए हैं समझ में, किसान के बारे में ज्ञान है कि नहीं है हमें तो पता नहीं। सारा देश सड़कों पे है, किसानों को पता नहीं कौन से देश में रह रहे हैं, कौन सी हवा में रह रहे हैं। किसान सड़क पे है। अभी कोरोना में वही मुख्यमंत्री खट्टर और उप मुख्यमंत्री पाँच पाँच किलो दाने स्कूल से बच्चों से फीस मांग रहे थे, डूब के मर जाना चाहिए उन्हें। क्यों मांग रहे जब किसान इतने मेहनत करके कमा रहे हैं, आज किसान दुश्मन हो गए उनके। कुछ गलत चीज मांग रहे हो, जो कानून हमें चाहिए ही नहीं, हम ठीक चल रहे हैं तो हमें क्या जरूरत है। जो हम मांग रहे हैं स्वामीनाथन की रिपोर्ट वो देते नहीं। हम पूछते हैं हरिद्वार जाना है कि नहीं, माता पे जाओ, वैष्णो देवी जाओ, वैष्णो देवी जाओ। जब वैष्णो देवी की बात आ रहे हो वहाँ क्या करोगे, सालासर चले जाओ। भड़का रहे दुनिया को, तो बेवकूफ़ मान रहे हैं। कुछ मुट्ठी भर व्यापारी हैं, उनकी सरकार है। ये जो modi जी पिछली बार चीफ मिनिस्टर थे जब कहते थे अभी सरदार मनमोहन सिंह बोलता नहीं, ये तो उनसे बगैर बोलते नहीं, इसने पता भी नहीं लिखा क्या इसमें।
देखिए, आपसे एक बड़ा तीखा सवाल है और ये मुद्दा इस समय बहुत ज़्यादा चल रहा है और इसका स्पष्टीकरण होना भी आवश्यक है। आप यूनियन के सदस्य हैं, कई जगह पर सोशल मीडिया पर और विशेषकर जो bjp समर्थक लोग हैं उनके द्वारा यह कहा जा रहा है कि यहाँ पर शर्जील इमाम को रिहा करो के नारे लगाए जा रहे हैं, खालिस्तान के समर्थक में नारे लगाए जा रहे हैं, पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाए जा रहे हैं, ये उनके द्वारा फैलाया जा रहा है। तो आप यूनियन के एक जिम्मेदार सदस्य हैं, तो इसलिए हम आपसे जानना चाहते हैं कि क्या किसान किसी ऐसी चीज़ का यदि वो है भी तो क्या उसका समर्थन करते हैं फिर विरोध में उसके?
ये तो जी वो आर एस एस की चाल है। किसान क्यों करेगा, क्यों नारे लगाएगा, हम मांग तो अपना करें। ये सरकार आर एस एस की सब जानते हैं, शुरू से पॉलिसी रही है भाईचारे को बांटो और राज करो, डिवाइड एंड रूल। हमने क्या जरूरत पड़ रही है, हम अपने लिए लड़ेंगे, दूसरे के लिए लड़ेंगे। हमने अपने जान बचानी मुश्किल हो रही। किसान आत्महत्या कर रहे हैं बार बार, कभी कुछ कर रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, वो तो उन्हें दिखाया नहीं। हम बैठे ये तो दिखाते नहीं, कोई दो आदमी पीछे खड़े हो झंडे में नारे लगा देते तो जिम्मेवारी हम थोड़ी है, हम तो उसका विरोध करते हैं। अगर कोई ऐसा आज अखबार पढ़ा आपने, हमारे जो किसान यूनियन के लीडर हैं बड़े, उन्होंने विरोध कर दिया उसका, हमारे तो मतलब नहीं इससे ना हमारे इस किसान संघ में शामिल है, कौन है वो पता नहीं हमें तो कौन है ना, हमें कभी नाम सुना उसका कौन है। हम तो उसका विरोध करते हैं। हमारे किसान यूनियन जो पूरे भारत की एक है, उसमें इसका कोई स्थान नहीं है। ये आर एस एस की चाल है, हमेशा होती रही है। बीच में दंगे करवाना उनकी पृष्ठभूमि में है, दंगे करवाना उनका काम है, दंगे से ही वो आई है ना, इसके बगैर वो आ सकती। छः साल में हिंदू मुसलमान किसान सारे एक हो रहे हैं, तो छः साल में उनकी कमाई पे पानी पड़ता दिख रहा है। अभी किसान एक हो गए, समाज एक हो गया, तो उनकी ख़त्म हो जाएगी सारी।
देखिए बड़ा ही अच्छा। और हमने सबसे महत्वपूर्ण सवाल जो इनसे लिया, जो किसान आंदोलन में आरोप भी लगते रहे हैं ये bjp समर्थकों द्वारा या फिर हम कहें सोशल मीडिया पर ये अफवाहें उड़ाई जा रही थी कि इसमें कहीं ना कहीं खालिस्तानी बैठे हुए हैं, उपद्रवी तत्व इनमें बैठे हुए हैं, लेकिन किसान संघ के सदस्यों ने, जो किसान संगठन है उनके सदस्यों ने स्पष्ट कर दिया है कि किसान किसी भी प्रकार से उनका कोई समर्थन नहीं करते हैं। ये यदि उपद्रव किया जा रहा है तो उसका ये खंडन करते हैं और ये किसी भी प्रकार से उनके साथ नहीं है। केवल किसान अपनी मांगों को लेकर उतरे हैं और इनकी वही मांगे जारी हैं। आप देख चुके हैं, ये स्पष्ट कर चुके हैं। हालांकि यह भी आरोप लगा है कि आर एस एस इस पूरे घटनाक्रम को चला रही है, जो bjp है उसे आर एस एस चला रही है और कहीं ना कहीं bjp की सरकार जो है पूंजीपतियों को लाभ उठाने का पूंजीपतियों को लाभ पहुंचाने का प्रयास कर रही है। जैसा कि अभी खबर भी आई थी कि भारत पेट्रोलियम का निजीकरण कर दिया हुआ है कर दिया गया है और एक प्रकरण जो अभी नौलथा गाँव के पास में हुआ था, वहां पर भी करीब सौ एकड़ की जमीन है उसे जो है कारखाने लगाने के नाम पर लेकर किसानों से खरीदा गया था और बाद में किसानों को पता चला कि यहाँ पर जो है एक गोदाम बनाया जाएगा, यहाँ पर जो है गेहूं आदि एकत्रित करने के लिए, जो भी सामग्री एकत्रित करने के लिए वहाँ पर स्टोरेज की व्यवस्था की जाएगी। और इसी प्रकार पहले कुछ किसानों ने वहाँ पर पैंतीस लाख में करीब अपनी जमीन बेच दी थी। हालांकि बाद में किसानों को जब इस बारे में पता चला तो इसे रोक लिया गया। ये भी मुद्दा एक गर्म चल रहा है। तो देखिए आप ये देख पा रहे होंगे कि किसान केवल अपनी मांगों के लिए यहाँ पर उतरे हैं। The charcha चौबीस के माध्यम से ये सम, ये अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। जो भी घटनाक्रम की जानकारी अथवा सूचना हमें मिलेगी the charcha चौबीस के माध्यम से वो आप तक पहुंचती रहेगी। इसे सभी ग्रुप्स में शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आप भी अपना योगदान दे सकें। The charcha चौबीस के लिए अभिमन्यु शर्मा की रिपोर्ट।